नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों 28 दिसंबर 2022 से आपका जीवन एक अंधियारे की ओर बढ़ने वाला है। जी हाँ दोस्तों, मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ेगा। अगर यह एक गलती आपने करी तो घर, संसार, परिवार सब कुछ त्यागना पड़ सकता है। ग्रहों की दोस्तों ऐसी स्थिति बन रही है जो कि समझने में काफी कठिन है। कुछ अच्छे संकेत मिल रहे हैं तो कुछ बुरे संकेत आ रहे हैं। यह दिन बहुत असमंजस की स्थिति आपके लिए लेकर आने वाला है। सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा, अन्यथा एक गलती सब कुछ बर्बाद करवा देगी। आज की वीडियो बहुत खास है, आपके ग्रह गोचर आपके पंचांग पर आधारित है। सबसे पहले दोस्तों अगर इस दिन के पंचांग पर नजर डालें दोस्तों तो पौष मास की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है। उसी के साथ शतभिषा नक्षत्र का निर्माण हुआ है। साथ ही दोस्तों सिद्धि योग बना है। सूर्य इस दिन धनु राशि में है और चंद्रमा कुंभ राशि में संचार कर रहे हैं। ग्रहों की स्थिति बहुत अच्छे एवं बेमिसाल संकेत दे रही है, परंतु तीन बड़ी सावधानियां हैं जिनका विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। कौन सी घटनाएं घटने वाली है, क्या क्या होने वाला है, सब कुछ बताएंगे, बस अंत तक हमारे साथ बने रहना। वीडियो की शुरुआत करने से पहले दोस्तों जितने भी हनुमान जी के सच्चे भक्त यह वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, बिना देर करे इसी पल इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाकर सच्चे मन से जय बजरंगबली, जय पवन पुत्र, जय श्री राम जरूर लिख देना। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुदेव के एक बहुत ही सुंदर अनमोल ज्ञान के साथ। दोस्तों गुरुदेव कहते हैं हम जीवन में कई बार कई चीजों को प्राप्त करने के लिए, कई कामों को पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करते हैं, बहुत प्रयास करते हैं, परंतु कई बार चीजें हमारे पक्ष में नहीं आ पाती। कई बार कम मेहनत में काम आसानी से पूरे हो जाते हैं तो कई बार दिन रात एक करने के बावजूद भी सफलता नहीं मिल पाती। ऐसी परिस्थिति में कई लोग भगवान को कोसते हैं, कहते हैं कि हे प्रभु, हमने तो आपकी इतनी पूजा पाठ करी, इतनी आराधना करी, फिर भी आपने हमारे कामों को पूरा क्यों नहीं किया।
ऐसी परिस्थिति में गुरुदेव कहते हैं, मन का हो तो भला, ना हो तो और भी भला। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका सोचा समझा काम, आपके मन की इच्छा अगर पूरी हो गई तो अच्छी बात है, और अगर हजार प्रयास हजार कोशिशें करने के बावजूद भी अगर मन का ना हुआ तो निराश मत होइए, अधिक खुश होइए, क्योंकि फिर वह भगवान की मर्जी से होता है और भगवान हमेशा आपके लिए आपसे बेहतर सोचेंगे, हमेशा आपके लिए आपसे अच्छा सोचेंगे और आपसे बड़ा सोचेंगे। जी हाँ दोस्तों, कभी भी अपने मन की पूरा ना होने पर निराश मत होना, कभी भी अपने मन की ना होने पर उदास मत होना, क्योंकि दोस्तों गुरुदेव तो बस इतनी सी बात कहते हैं कि अगर मन की हो जाए तो बढ़िया, ना हो तो भगवान की मर्जी समझकर सही समय आने का इंतजार करना, भगवान आपको हमेशा आपसे बेहतर देंगे। बात सही लगी हो तो लाइक कर कर जय पवन पुत्र हनुमान जी महाराज की जय अवश्य लिख देना। आइए बात करते हैं आपके आज के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों आपको बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे लाजवाब रहेंगे, बेमिसाल रहेंगे। किन लोगों के लिए? उन लोगों के लिए जो व्यापार करते हैं। जी हाँ दोस्तों, कारोबार यानी कि कुछ लेन देन अगर आप करते हो, दुकान चलाते हो तो भर भर के पैसा आने वाला है, तिजोरियां भरा जाएगी। इस दिन दोस्तों ग्रहों ने छलांग लगा दी है सीधी वृद्धि योग पर। जी हाँ दोस्तों, सिद्धि वृद्धि योग आपकी कुंडली में आ गया है जो कि धमाल मचाएगा। कारोबार दोस्तों बहुत अच्छा चलेगा। लंबे समय से जो नुकसान, जो घाटा होता आ रहा था वह अब नहीं होगा। देखिए, शिव महापुराण में एक बहुत अच्छी बात लिखी है, वह बात मैं आपको समझाना चाहूँगा कि दोस्तों जीवन में अगर आपको कुछ अच्छे सुख मिल जाए, जैसे कि अगर आप बहुत लंबे समय से किराए के मकान में रहते हो और आपको अपना घर का मकान मिल जाए, गाड़ी, बंगला, मोबाइल मिल जाए या कुछ अन्य ऐसी वस्तुएं मिल जाए जिसे पाकर आप बहुत खुश हो रहे हो, तो समझ जाना कि आपके पुण्य धीरे-धीरे समाप्त हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, मनुष्य सौ अच्छे कर्म करता है तब जाकर उसके अच्छे कर्मों का एक पुण्य फल उसे प्राप्त होता है। अगर आपको जीवन में कुछ अच्छे पुण्य फल मिले हैं, जैसे कि अभी हाल ही में आपने घर लिया है, हाल ही में आपने गाड़ी ली है, हाल ही में आपने मोबाइल लिया है, या कुछ भी अलग अपनी मन की प्रसन्नता की कोई वस्तु ली है, तो समझना आपके अच्छे कर्म अब समाप्त हो गए हैं। आगे भी अगर आप ऐसे ही ऐश और आराम में ज़िंदगी जीना चाहते हैं, आगे भी अगर आप इन खुशियों को प्रारंभ रखना चाहते हैं, तो आपको और अधिक अच्छे कर्म करने होंगे।
अब कई लोग पूछेंगे कि गुरुदेव अच्छे कर्मों का क्या मतलब, आखिर किन्हें कहते हैं अच्छे कर्म, क्या होते हैं अच्छे कर्म? तो आपको बता दें, अभी ठंड का मौसम चल रहा है। इस ठिठुरती हुए ठंड में दोस्तों आपको कई सारे बेसहारा लोग सड़क पर मिल जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, जो कि इस ठंड में, इस बेकाबू ठंड में बहुत ठिठुर रहे होंगे। उनका ना कोई घर होगा ना कोई सहारा। अच्छे पुण्य, अच्छे कर्म आप तीन तरह से कर सकते हैं, किसी की मदद कर कर, किसी का पेट भरकर और किसी का सहारा बनकर। अब दोस्तों अगर आपको कोई ऐसा व्यक्ति दिख जाए जो कि कड़कड़ाती ठंड में बेघर हो, पागल हो रहा है, तो आप उसे एक कंबल का दान दे सकते हैं, आप उसे एक स्वेटर का दान दे सकते हैं, जिससे कि उसे थोड़ा सहारा मिल जाए। साथ ही आपने देखा होगा इस ठंड के माहौल में आपकी गलियों में कई सारे छोटे-छोटे कुत्तों के बच्चे रोते होंगे, रात को चिल्लाते होंगे, क्योंकि उन्हें भी बहुत ठंड लगती है। ऐसे में दोस्तों आप उनकी छोटी सी मदद कर सकते हैं। उन्हें या तो सुलाकर किसी कपड़े से ढक दीजिए, या फिर अपने घर में, अपने घर की जो बालकनी होती है उसमें आप कोई छोटा सा कोना, कोई छोटा सा स्थान उनके लिए बना सकते हैं, एक छोटा सा आशियाना लकड़ी का उनके लिए बना सकते हैं, या फिर ज़्यादा कुछ नहीं तो अपने घर की बालकनी में या सड़क पर कहीं आसपास एक कपड़ा थोड़ा सा बिछा दीजिए और उस पर उन्हें बिठा देना। एक दो बार आपको मेहनत करनी पड़ेगी, फिर वह अपने आप सीख जाएंगे। ऐसे किसी की आप मदद कर सकते हैं। और अगर कोई भूखा आपको सड़क पर दिख जाए तो उसका सहारा बनकर उसे आप रोटी खिला सकते हैं। ऐसे दोस्तों अच्छे अच्छे काम कर कर, लोगों पर दया दिखाकर, लोगों की मदद कर कर आप अपने अच्छे कर्मों को बढ़ा सकते हैं, जिसका फल दोस्तों आपको अपने पुण्यों के हिसाब से आगे भविष्य में मिलता रहेगा। और आपकी जो जो मनोकामनाएं हैं, जो जो आपकी इच्छाएं हैं, वह परमात्मा पूरी करते रहेंगे। इसलिए जीवन में अगर कुछ करना है, कुछ अच्छा करना है, कुछ बड़ा करना है, तो सबसे पहले शुरुआत छोटे-छोटे कर्मों के साथ आपको करनी होगी। बात सही लगी हो तो लाइक जरूर करना। दोस्तों नौकरी पेशा जातकों को बता दें, इन 24 घंटों में तरक्की के द्वार खुलेंगे। स्वास्थ्य आपका बेहतर नजर आ रहा है। परिवार में कुछ मेहमानों का आना जाना लगा रहेगा, जिससे कि परिवार में रौनक भरा, खुशियां भरा वातावरण छाया रहेगा। जो लोग बेरोजगार हैं और खुद की कोई नौकरी तलाश रहे हैं, उन्हें नौकरी मिल सकती है। किसी अच्छी जगह काम करने का अवसर मिलेगा। शुरू में पगार कम होगी, परंतु धीरे-धीरे आगे मेहनत करते रहोगे तो पगार के साथ-साथ जिम्मेदारियां बढ़ती रहेगी। इसलिए अभी शुरुआत आपको कम से करनी होगी, परंतु मन से करना। जी हाँ दोस्तों, कोई काम कर रहे हो तो मन से करिए, किसी भी काम में आलस्य मत करिए, किसी भी काम को टालम टोल मत करिए, किसी भी काम को केवल काम करना है इस वजह से मत करिए, मन से करिए। जब मन से कुछ करोगे तो धन अपने आप आपके पीछे दौड़ लगाने लगेगा। बात सही लगी हो तो लाइक जरूर करना। तो दोस्तों, यह थी कुछ खास, कुछ महत्वपूर्ण, कुछ आवश्यक बातें जो कि थी आपके आने वाले दिन को लेकर। उम्मीद करेंगे दोस्तों वीडियो में बताई गई समस्त बातें आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, जानकारी अच्छी लगी हो, सुनकर आनंद आया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करना। साथ ही कमेंट बॉक्स में जाकर सच्चे मन से दोस्तों जय हो हनुमान जी महाराज की जय हो अवश्य लिख देना। उसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियोस मिलते रहे। अभी के लिए इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।